Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इग्नू के revaluation की एक Shocking reality के बारे में, और इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टूडेंट्स की आंसर स्क्रिप्ट्स भी दिखाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी क्या कॉमन मिस्टेक्स हैं जो इग्नू की तरफ से हर साल की जाती है जब वो कॉपी इवेल्युएट करते हैं, यानी कि जब वो कॉपी चेक करते हैं। ऐसा नहीं है कि कभी-कभी होती है, ऐसा हर साल होता है इग्नू स्टूडेंट्स के साथ, लेकिन उसके बाद उनके मार्क्स ड्रेस्टिकली इंक्रीज हो जाते हैं। तो वो क्यों होते हैं, इसी बारे में आज की इस पूरी वीडियो में मैं बात करूंगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो पहले तो मैं आपको कुछ कॉमन मिस्टेक बता देता हूँ इग्नू की तरफ से क्या-क्या आपकी की जाती हैं कॉपी चेक करते हुए, और फिर revaluation के बाद क्यों मार्क्स आपके बढ़ जाते हैं। तो पहली मिस्टेक तो ये है, जब वो मार्क्स को कैलकुलेट करते हैं उसमें मिस्टेक कर देते हैं, यानी कि मार्क्स आपके मान लीजिए 45 आए हैं तो वो कैलकुलेशन में मिस्टेक कर देंगे, प्लस करने में मिस्टेक कर देंगे और आपके मार्क्स को कम, आपके मार्क्स को अपडेट कर देंगे। सो ये एक बड़ी मिस्टेक है इग्नू की तरफ से जो होती है, बहुत ही कॉमन मिस्टेक है ये। और दूसरी है जो आपकी revaluation के लिए जब आप अप्लाई करते हो तो photo copy of answer sheet में आपको ये बात पता पड़ती है कि आपका जो क्वेश्चन है, आपने मान लीजिए 10 क्वेश्चन का आंसर दिया है, उसमें से 3 से 4 क्वेश्चन आपके चेक ही नहीं हुए, यानी कि उन पर कोई मार्क्स ही नहीं दिए गए आपको। तो इसीलिए photo copy of answer sheet के लिए अप्लाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको ये भी पता पड़ जाता है वहाँ पर, अ, कि आपके जो आंसर है वो कैसे चेक हुई है और आपके जो मिस्टेक हुई है कॉपी चेकिंग में वो एक्चुअली हुई कहाँ पर है, क्या आपके मार्क्स कम क्यों आए हैं, क्या आपका आंसर अनचेक है या फिर आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आपके मार्क्स इंक्रीज होते हैं इग्नू में। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ स्टूडेंट्स की कुछ ऐसी आंसर शीट्स जिनमें ये कॉमन मिस्टेक मिली हैं। तो ये December 2022 के स्टूडेंट की answer sheet है ये वाली, और इसमें आप देख सकते हो ये वाला जो, अ, आंसर इसने लिखा है इसको उन्होंने चेक ही नहीं किया। देख सकते हो आप यहाँ पर क्वेश्चन नंबर, अ, 3 है ये क्वेश्चन नंबर 3 और ये क्वेश्चन नंबर 1, यहाँ पर इन्होंने इसको चेक ही नहीं किया, आप देख सकते हो। तो ये एक बहुत ही कॉमन मिस्टेक है जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ होती है और वो जब revaluation के लिए अप्लाई करते हैं तो उनके मार्क्स बढ़ जाते हैं। और नेक्स्ट देखते हैं ये वाली मिस्टेक, देखिए ये जून 2022 के स्टूडेंट की है वैसे तो, लेकिन ये भी काफ़ी कॉमन मिस्टेक है। अब यहाँ पर ये जो मार्क्स दिए हुए हैं इन्होंने, ये मार्क्स 4 लिखा हुआ है या 7 लिखा हुआ है, इसमें खुद ही इवैल्यूएटर को कन्फ्यूजन हो जाएगा और फिर वो 7 की जगह 4 इसको अपडेट कर देगा। तो ये भी एक काफ़ी कॉमन मिस्टेक है। आंसर तो चेक किया है लेकिन इसमें जो मार्क्स दिए गए हैं वो कितने दिए गए हैं ये इसमें क्लियरली नहीं दिख रहा है। इसी तरह से ये भी एक स्टूडेंट की Answer sheet है, इसमें क्या मिस्टेक है, इसके कैलकुलेट किए गए हैं मार्क्स, उसमें गलती की गई है कैलकुलेशन में। तो इस तरह की कॉमन मिस्टेक जो होती हैं आपके साथ हो सकती हैं। तो इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि या तो आप photo copy के लिए ही अप्लाई करो तो आपको ये पता पड़ जाएगा। अगर आप revaluation के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते तो आप photo copy के लिए अप्लाई कर सकते हो। आप ये देख सकते हो वहाँ पर कि आपकी जो answersheet है उसमें प्रॉब्लम क्या है, कहाँ पर मिस्टेक हुई है, आपके मार्क्स इतने कम क्यों आए हैं। तो ये कुछ तीन ऐसी कॉमन प्रॉब्लम है जो आपकी इवेलुएटर करता है IGNOU में, और IGNOU की तरफ से आपको स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम भी होती है, फिर उनको revaluation के लिए अप्लाई करना पड़ता है, फिर उनके मार्क्स बढ़ जाते हैं और थोड़े बहुत नहीं, उनके 20, कभी 15, कभी 25 मार्क्स भी IGNOU में बढ़ते हैं revaluation में। सो, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। So thanks for watching the video, thank you so much.